आज आहले सुवा हाजी पुर साधा थाना च्छत के दिग्गी महुआ मोर के पास जाम हटाने के दौरान एंडियार एफ के जवान और बिहार पुलिस के जवान आपस में भिर गए बताय जा रहा है कि वहाँ जाम लगाऊ था और अन्इयर एफ की गारी वहाँ से गुजर रही थी जिस पुर घाल खाली कराने गई साधा थाना की पुलिस ने थोड़िया लाठी चट काई hein जिससे ढ़री के सीशा फूड गया उनका गाड़ी को पकरकर थाना लीयाई लेकिन बाद में बड़िये पतादिकारियों के आने पर मामला को रफा धफा करते देखा गया वहीं साधाना की दो पुलिस कर्मी इलाज के लिए हाजीपुर के सदस्पताल भेजी गई जहां पर उन्हें आंसी ग्रूप से चोट लगी थी जिनका इलाज किया गया उन्होंने आरोप लगाया है कि NDRF के लोगों ने उनके साथ जाती की है वहीं NDRF के जबानों ने आरोप लगाया है कि लाठी चटकाई जा रही थी और लाठी के दम पर पैसा वसूला जा रहा था अब मामला क्या है ये तो जांच की बात है लेकिन फिलहाल मामले को रफा दफा करता देखा गया को बाता है म实ब एन्ने घच हैो बाता है फिल्खेश्ट भासकेश्ट आ एक करता है करको फो जांच की औरatto को बाता पैसे ऩुट्ट्स अचेश्टो एक उांच की और्द भासकेश्ट को घzą है को बातuda इंक प्ठाब है आखर है पूलिस तब लागे लगाया है और हमारी जो इंस्पेटर साहब है मुख्याले को दिया हूं और इस पे कारवाई उचित होना चाहिए कि उन्होंने किसी भी गारी पर मुटलब लाठी रंडा वर्षा के पैसा सुजी कोशिश कर रहा है यहां से पीन-चार किलो मेटर दूर है जिस किने मुझे रात में यह अभी सर्जस्ट एक जल गंदर पले और हमारे बिसेस जो इस्टिप्मेंट लेना है अब हमारे इसकतर साहिसाद है वहां जाम सुरा रहे सुरू करते हैं इसे जहां सब्सक्राइब कर रहे थे ना इसी में क्राइब कर लग गया है लोकिन के लास पर है कास्टू